नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ राजन और आज हम ट्वेल्थ क्लास के इंग्लिश बुक के चैप्टर इंडिगो के नोट्स देखने वाले हैं और ये पार्ट वन का वीडियो है, यानी कि इस वीडियो में क्वेश्चन आंसर्स देखने के बाद जो भी क्वेश्चन आंसर्स बच जाएंगे वो हम पार्ट टू में देखेंगे। तो मैं चाहता तो बड़ा भी वीडियो बना सकता था, सारे क्वेश्चन एक ही वीडियो में डाल सकता था, लेकिन आप लोगों को भी बोरिंग लग जाएगा और आपके सबकॉन्शियस माइंड में ये आएगा कि यार इसमें तो बहुत सारे क्वेश्चन है, हमें नहीं सीखना या फिर बाद में सीखेंगे। तो आपको अच्छा लगे और आप लोग अच्छे से सीख पाएँ, इसलिए मैंने सोचा कि दो वीडियोस बनाते हैं। तो शुरू करें, इससे पहले आपको बता दूं कि अगर आपको एच डी पिक्चर चाहिए इन सारे क्वेश्चंस और आंसर्स का, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो मिल जाएंगे और जो सेकंड पार्ट है इसका वो भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा उस वीडियो का लिंक। तो आइए अब शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। Who is the author of the chapter Indigo? तो इंडिगो चैप्टर के लेखक कौन है? इसका आंसर है Louis Fischer is the author of the chapter Indigo. यानी कि इंडिगो चैप्टर के जो लेखक हैं उनका नाम है लुइस फिशर। स्पेलिंग ठीक से लिखिएगा क्योंकि अगर एक वर्ड भी उल्टा सीधा होता है तो आपको मार्क कट जाते हैं आपके। Indigo is an excerpt from which book? यानी कि ये जो चैप्टर है इंडिगो ये किस किताब का अंश है? तो इसका आंसर है Indigo is an excerpt from the book named the life of Mahatma Gandhi. यानी कि इंडिगो चैप्टर जो है वो इस किताब से लिया गया है। इस किताब का नाम है the life of Mahatma Gandhi. Third question है when and where did Rajkumar Shukla met Mahatma Gandhi for the first time? यानी कि कहाँ और कब राजकुमार शुक्ला महात्मा गांधी जी से मिले पहली बार? आंसर है in 1916 Rajkumar Shukla met Gandhi for the first time in Lucknow. तो राजकुमार शुक्ला जो हैं वो महात्मा गांधी जी से 1916 को मिले थे पहली बार, कहाँ पे? लखनऊ पे। फोर्थ क्वेश्चन है where is Gandhi's ashram located? यानी कि गांधी जी का जो आश्रम है वो कहाँ पे स्थित है या फिर स्थित था? इसका आंसर है Gandhi's ashram is located in Sevagram in central India. यानी कि गांधी जी का जो आश्रम है वो सेवाग्राम में है। फिफ्थ क्वेश्चन है how many delegates were there in the December 1916 convention of Indian National Congress Party in Lucknow? यानी दिसंबर 1916 को जो भारतीय जातीय कांग्रेस का एक सम्मेलन हुआ था लखनऊ में, उसमें कितने प्रतिनिधि शामिल थे? तो इसका आंसर देखते हैं। There were 2301 delegates in the December 1916 convention of Indian National Congress Party in Lucknow. तो दिसंबर 1916 को लखनऊ में जो भारतीय जातीय कांग्रेस का सम्मेलन हुआ था उसमें 2301 प्रतिनिधि शामिल थे। अगला क्वेश्चन जो है ये है सिक्स्थ क्वेश्चन, काफ़ी कॉमन सा है।
Where was Rajkumar Shukla from? तो राजकुमार शुक्ला कहाँ से थे? तो इसका आंसर है Rajkumar Shukla was from Champaran, यानी कि वो चंपारण से थे। काफ़ी सिंपल है लेकिन बहुत ज़्यादा ये पूछा जाता है, ये आपको ध्यान में रखना है। तो आइए अब सातवां क्वेश्चन देख लेते हैं। Who was Rajkumar Shukla? तो राजकुमार शुक्ला कौन थे? इसका आंसर है Rajkumar Shukla was one of the sharecroppers from Champaran. तो राजकुमार शुक्ला चंपारण के ही एक बटाईदार थे। बटाईदार यानी कि जो भागीदारी में खेती करते हैं। Where was Champaran located? तो चंपारण कहाँ पे स्थित था? उसका आंसर है Champaran was located in the foothills of the towering Himalayas and near the kingdom of Nepal. यानी चंपारण हिमालय पहाड़ के तलहटियों पे और नेपाल की राजधानी के पास बसा हुआ था। नाइन्थ क्वेश्चन है why did Rajkumar Shukla met Gandhi ji? यानी कि राजकुमार शुक्ला गांधी जी से क्यों मिले? देखते हैं इसका answer. Rajkumar Shukla met Gandhi ji to complain about the injustice of the landlord system in Bihar, where most of the arable land was owned by English landlords. They forced the Indian sharecroppers to grow indigo on the land. Rajkumar Shukla Gandhi ji से इसलिए मिले ताकि बिहार में जगहों के मालिक जो किसानों पर अत्याचार कर रहे हैं या फिर अन्याय कर रहे हैं उसके बारे में वो उनसे शिकायत कर सके। अंग्रेज़ों ने ज़्यादातर खेतीबाड़ी के जगह पर कब्जा कर रखा है बिहार में, और वो फोर्सफुली यानी कि ज़बरदस्ती किसानों से इंडिगो उगाने के लिए कहते हैं। वो उन्हें ज़ोर से कहते हैं कि आप इंडिगो ही उगाना पड़ेगा आपको यहाँ पे। Tenth question, what did Gandhi ji say when he was asked by Rajkumar Shukla to come to Champaran? यानी कि जब राजकुमार शुक्ला जी ने गांधी जी से कहा कि आप चंपारण आइए, तब गांधी जी ने उसके उत्तर में क्या कहा? When Gandhiji was asked by Rajkumar Shukla to come to Champaran, he told him to meet him on Calcutta and take him from there. तो जब राजकुमार शुक्ला जी ने गांधी जी से कहा कि आप चंपारण आइए, तब उसके उत्तर में गांधी जी ने ये कहा कि आप मुझसे कैलकाटा आकर मिलिए, यानी कि कलकत्ता आके मिलिए और मुझे वहाँ से आप ले जाइए Champaran. Why do you think the servants thought Gandhi to be another peasant? यानी कि आपको क्या लगता है जो नौकर हैं उन लोगों ने गांधी जी को भी क्यों दूसरा किसान समझ लिया? तो इसका आंसर देखते हैं। The servants knew that Rajkumar Shukla is a peasant. Gandhi ji was a calm and humble person with a simple dressing. So when the servants saw both of them together, they assumed Gandhi ji as a peasant too. यानी नौकरों को पता था कि राजकुमार शुक्ला एक किसान है और जो गांधी जी थे वो एक काम यानी कि शांत और सीधे साधे नम्र इंसान थे और वो भी एकदम साधारण से कपड़े पहने हुए थे। तो इसी वजह से नौकरों ने ये सोच लिया कि शायद गांधी जी भी एक पीजेंट ही होंगे, यानी कि एक किसान ही होंगे, क्योंकि दोनों एक साथ हैं, यानी कि राजकुमार शुक्ला जी और गांधी जी एक साथ हैं, तो शायद गांधी जी भी उनके साथ एक किसान ही हैं। Why is Rajkumar Shukla described as being resolute?
तो राजकुमार शुक्ला जी को दृढ़ निश्चयी क्यों बताया गया है, आइए देखते हैं इसका answer. Rajkumar Shukla is described as being resolute because he didn't leave Gandhi ji's company before getting confirmed that he is coming to Champaran. Gandhi ji told Rajkumar Shukla that he had an appointment in Kanpur and was also committed to go to other parts of India. But Shukla still accompanied him everywhere. Shukla followed Gandhiji even to the ashram. For weeks he was with Gandhiji and he kept requesting him to fix a date to come to Champaran. तो राजकुमार शुक्ला जी को दृढ़ निश्चयी यानी कि रेजोल्यूट इसलिए कहा गया है क्योंकि उन्होंने गांधी जी का साथ तब तक नहीं छोड़ा जब तक उन्होंने ये सुनिश्चित न कर लिया कि वो चंपारण आ रहे हैं। गांधी जी ने राजकुमार शुक्ला जी को कहा कि मुझे कानपुर में किसी से मिलने जाना है। उन्होंने ये भी कहा कि मुझे देश के बहुत से जगहों पे भी जाना है, मुझे वहाँ पे भी बहुत काम है। लेकिन राजकुमार शुक्ला जी ने उन्हें वहाँ पे भी फॉलो किया। गांधी जी जब आश्रम पे भी आ गए तब भी राजकुमार शुक्ला उनके साथ ही थे। कुछ हफ्तों तक राजकुमार शुक्ला जी ने गांधी जी का साथ बिल्कुल ही नहीं छोड़ा और बस ये विनती करते रह गए कि आप कोई डेट फिक्स कीजिए, कोई निर्धारित दिन मुझे बताइए कि आप इस दिन को आ रहे हैं। यानी कि उन्होंने पूरा डेडिकेशन दिखाया कि गांधी जी को किसी भी तरीके से लाना है चंपारण में। इसी वजह से उन्हें रेजोल्यूट यानी कि दृढ़ निश्चयी बताया गया है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप ध्यान से देखिएगा। How Gandhi ji was treated at Rajendra Prasad house. यहाँ पे जे का यहाँ पे डॉट नहीं है, चलिए अब देखते हैं। यानी कि राजेंद्र प्रसाद जी के घर पे गांधी जी से कैसा बर्ताव किया गया। इसका आंसर है the servants knew that Rajkumar Shukla is a peasant and Gandhi ji was along with Rajkumar Shukla. So the servants thought he is also a peasant and they treated him as a peasant too. They didn't even allow Gandhi ji to draw water from the well. तो राजेंद्र प्रसाद जी के घर पे जो नौकर थे उन लोगों ने देखा कि राजकुमार शुक्ला तो एक किसान है और क्योंकि गांधी जी भी उसके साथ थे यानी कि राजकुमार शुक्ला जी के साथ थे, तो उन लोगों ने सोचा कि गांधी जी भी शायद एक किसान ही होंगे, क्योंकि गांधी जी ने एकदम सिंपल से ड्रेसअप किया हुआ था और वो एकदम सीधे साधे इंसान थे और इसी वजह से उन नौकरों ने गांधी जी के साथ भी एक किसान की तरह बर्ताव किया, जैसे कि उन लोगों ने कुएं से पानी भी नहीं पीने दिया गांधी जी को। फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, list the places that Gandhi ji visited between his first meeting with Shukla and his arrival at Champaran. यानी कि उन सब जगहों के नाम बताइए जहाँ पे गांधी जी राजकुमार शुक्ला जी से मिलने के बाद और चंपारण आने से पहले गए थे। आंसर है Gandhi ji first meeting with Rajkumar Shukla was at Lucknow.
After that he went to Kanpur and some other places of India. Then he went to his ashram which is at Ahmedabad. After that he went to Calcutta, Patna and Muzaffarpur before coming to Champaran. यानी गांधी जी राजकुमार शुक्ला जी से पहली बार लखनऊ में मिले। उसके बाद वो कानपुर गए और देश के कुछ दूसरे जगहों पे भी गए। उसके बाद वो अपने आश्रम पे आए जो कि अहमदाबाद में है, और उसके बाद वो कलकत्ता, पटना और मुजफ्फरपुर गए थे चंपारण आने से पहले। उसके बाद देखिए हमारा फिफ्टींथ क्वेश्चन है, What was the long term contract of the indigo between the British landlords and the Indian peasants? भारतीय किसान और अंग्रेज जो मकान मालिक है उनके बीच जो इंडिगो से संबंधित अनुबंध हुआ था, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्ट बना था, वो क्या था, उसके बारे में बताइए। तो देखते हैं इसका answer. The long term contract of the indigo between the British landlords and the Indian peasants was that the peasants have to plant 15% of their holdings with indigo and surrender the entire indigo harvest as rent. तो भारतीय किसान और अंग्रेज़ जो कि जगह के मालिक थे, उन लोगों के बीच जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, यानी कि जो अनुबंध हुआ था, वो ये कहता था कि जो भी जगह किसानों को मिलेगी उस जगह का 15% जो पार्ट होगा, मान लीजिए ये जगह है और ये है इसका 15%, तो इस 15% पे आपको इंडिगो बनाना पड़ेगा, यानी कि इंडिगो का खेत करना पड़ेगा किसानों को। और वो जो इंडिगो का खेत होगा उस पूरे खेत को आपको एज ए रेंट यानी कि किराए के तौर पर ब्रिटिश को दे देना पड़ेगा। तो ये था उनका कॉन्ट्रैक्ट। I hope आप लोग समझ गए होंगे। Why did Gandhi ji decide to go to Muzaffarpur first before going to Champaran? यानी कि गांधी जी ने चंपारण जाने से पहले मुजफ्फरपुर जाने का फैसला क्यों किया था? Gandhi ji decided to go to Muzaffarpur first before going to Champaran because he wanted to gather more information than what Shukla provided about Champaran. तो गांधी जी ने चंपारण जाने से पहले मुजफ्फरपुर जाने का फैसला इसलिए किया था क्योंकि वो चाहते थे कि राजकुमार शुक्ला जी ने जो चंपारण के बारे में जानकारी उन्हें दी है उससे भी ज़्यादा जानकारी वो हासिल करें चंपारण के बारे में। What did the peasants pay the British landlords as rent? What did the British now want instead and why? What would be the impact of synthetic indigo on the prices of natural indigo? तो देखिए ये तीन क्वेश्चन एक साथ मैंने नहीं डाले हैं, ये किताब का ही है, तो इसे समझते हैं। पहला क्वेश्चन का मतलब ये है कि जो किसान हैं वो किस चीज़ को किराए के तौर पे ब्रिटिश जो मालिक हैं जगह के उनको देते हैं। दूसरा क्वेश्चन कहता है कि जो किराया है, जो पहले किराया होता था उसके बदले ब्रिटिश अब क्या चाहते हैं किसानों से। और जो तीसरा है वो है जो सिंथेटिक इंडिगो बना है उसका प्रभाव नेचुरल इंडिगो पे क्या पड़ेगा।
तो देखते हैं इसका answer. The peasants paid the British landlords indigo as rent, यानी कि जो किसान हैं उन लोगों ने ब्रिटिश कर्मचारियों को, सॉरी कर्मचारी नहीं, ब्रिटिश मकान मालिकों को इंडिगो किराए के तौर पे दिया था, जैसे कि हमने एक क्वेश्चन पहले देखा था। Now Germany had developed synthetic indigo, so the British landlords want money from the peasants because they released them from the 15% arrangement and they wanted compensation for this. और अब जर्मनी ने जो है सिंथेटिक इंडिगो बना लिया है, इसलिए जो ब्रिटिश मकान मालिक हैं वो बोल रहे हैं किसानों से कि जो हमारा कॉन्ट्रैक्ट था कि आपको 15% अपना जगह इंडिगो खेत करके हमें देना पड़ेगा, वो अभी देने की ज़रूरत नहीं है, आप हमें पैसा दे दीजिए। और ये इसलिए क्योंकि जर्मनी ने जब सिंथेटिक इंडिगो बना लिया है तो नेचुरल इंडिगो की ज़रूरत नहीं है ब्रिटिश को। लेकिन इससे बुरा फ़र्क पड़ता है किसानों को क्योंकि उनके पास तो पैसा नहीं है। The prices of natural indigo would go down due to the synthetic indigo. What did British Landlords Association secretary told Gandhi ji? तो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स एसोसिएशन की जो सेक्रेटरी हैं उन्होंने गांधी जी से क्या कहा था? आंसर है the secretary of the British Landlords Association told Gandhi ji that they can't share any information related to the indigo arrangement to an outsider. तो जो सेक्रेटरी हैं ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स एसोसिएशन के, उन्होंने गांधी जी से कहा कि हम किसी भी बाहर के आदमी के साथ ये जो एग्रीमेंट हुआ है, ये जो बातचीत हुआ है इंडिगो का किसानों के साथ, वो आपसे शेयर नहीं कर सकते। After meeting British Landlords Association whom did Gandhi met? यानी कि ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स एसोसिएशन जाने के बाद गांधी जी किससे मिले? आंसर है after meeting British Landlords Association Gandhi met British official commissioner of the Tirhut division. Twentieth question, how did British official commissioner treat Gandhi ji? यानी कि ब्रिटिश ऑफिशियल कमिश्नर ने गांधी जी के साथ कैसा बर्ताव किया? आंसर है the British official commissioner bullied Gandhi ji and advised him to leave the Tirhut forthwith. यानी ब्रिटिश ऑफिशियल कमिश्नर ने गांधी जी को धमकाया और कहा कि आप अभी के अभी इस जगह से निकल जाइए। ऐसे बर्ताव किया गांधी जी के साथ। उसके बाद देखिए 21 नंबर जो क्वेश्चन है हमारा, और यही है हमारा लास्ट क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है ये, आप ध्यान से देखिएगा please. Did Gandhi ji leave Champaran after getting bullied by the British official commissioner? What did he do? क्या ब्रिटिश ऑफिशियल कमिश्नर के धमकाने के बाद गांधी जी चंपारण से चले गए? उन्होंने क्या किया? तो अब देखते हैं इसका answer. No, Gandhi ji didn't leave Champaran after getting bullied by the British official commissioner.
Rather, he went to a house at a railway station in the capital of Champaran, which is Motihari, where a vast multitude greeted him. He used that house as headquarters and continued further investigation about the matter. तो इसका आंसर है नहीं, गांधी जी ब्रिटिश कमिश्नर के भड़काने पे भी नहीं गए वहाँ से। उन्होंने चंपारण का जो राजधानी है मोतिहारी, वहाँ के रेलवे स्टेशन पे एक घर ढूंढा। उस घर में उनका स्वागत हुआ, वो गए वहाँ पे और उस घर को उन्होंने एक ऑफिस की तरह यूज़ किया। उस घर में रह के उन्होंने इन्वेस्टिगेशन शुरू किया, जानकारी लेना शुरू किया इन सब चीज़ों के बारे में और वहाँ से आगे बढ़ाया इसके काम को। तो बस यही तक था हमारा ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन। और दोस्तों आप भूले नहीं कि ये बस पार्ट वन है, पार्ट टू का वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जो भी क्वेश्चन बचे हुए हैं, आपको लगा है कि जो क्वेश्चन इस वीडियो में कवर नहीं हुए हैं वो आपको उस वीडियो में मिल जाएगा। तो बिना किसी संकोच के आप वो वीडियो देख सकते हैं। और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि इन सब पेजेस का एच डी पिक्चर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं। और अगर आप में से किसी को इस चैप्टर का समरी नहीं देखा है या फिर समरी समझने में कोई भी प्रॉब्लम है तो समरी भी मैंने बनाया हुआ है, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका भी लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। तो कोई भी डाउट है इस वीडियो से रिलेटेड, कोई भी क्वेश्चन से रिलेटेड तो पूछो यार, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। और मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।